दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने के पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, मैं आ चुका हूँ मेरे डेस्कटॉप के वॉलपेपर पे। जी हाँ, यहाँ पे आइकॉन सामने आपको दिखाई दे रहे हैं, फाइल, फोल्डर्स, प्रोग्राम के आइकॉन है और साथ में नीचे टास्क बार भी दिखाई दे रहा है। तो आप सोच रहे होंगे कि सर ये आपने वीडियो एडिटिंग से किया है। जी नहीं, वीडियो एडिटिंग से नहीं, ये एक डेस्कटॉप बैकग्राउंड का एप्लीकेशन है जिसमें आप animated wallpaper या live wallpaper बैकग्राउंड में रख सकते हैं। जैसे यूट्यूब का कोई वीडियो आप बैकग्राउंड में प्ले करना चाहते हैं आपके डेस्कटॉप पे, वो प्ले कर सकते हैं, या आपका कोई वीडियो है जो आपके कंप्यूटर में स्टोर है वो भी आप डेस्कटॉप के बैकग्राउंड में रख सकते हैं, राइट। तो किस तरह से अगर आप जानने में इंटरेस्ट हो तो ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे आपके स्क्रीन पे अभी ये wallpaper दिखाई दे रहा है, मेरे डेस्कटॉप पे मैंने सेट किया अलग अलग wallpaper. आप इस तरह के wallpaper सेट कर सकते हैं जो animated wallpaper होते हैं दोस्तों। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिए। सबसे पहले मैं ये भी बताऊं कि ये कोई प्रोडक्टिव टिप्स नहीं है, मतलब इससे कुछ काम आपका आसान होगा ऐसी कोई टिप्स नहीं है, लेकिन एक कूल टिप है, राइट। तो जो आप किसी को दिखा के लोगों को इम्प्रेस कर सकते हैं। तो इंटरेस्टेड हो जानने के लिए तो वीडियो एंड तक देखिए। चलिए, मैं सतीश आप सबका कंप्लीट Technology चैनल पे स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो इंट्रो पार्ट में मैंने बताया था कि एक एप्लीकेशन है जिसके जरिए आप अपने डेस्कटॉप के वॉलपेपर को चेंज कर सकते हैं, animated wallpaper वहां पे आप रख सकते हैं और ये एप्लीकेशन बिल्कुल फ्री है। उसके लिए आपको करना क्या है, माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे जाना है। यहाँ पे आपको मैं मेरा डेस्कटॉप दिखा रहा हूँ और डेस्कटॉप में यहाँ पे टास्क बार के ऊपर माइक्रोसॉफ्ट स्टोर का आइकॉन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मैं इसे स्टार्ट कर रहा हूँ। इसे स्टार्ट करने के बाद माइक्रोसॉफ्ट स्टोर ओपन होगा और वहाँ से हम बहुत सारे एप्लीकेशंस वैसे भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन हमें फ़िलहाल जो एप्लीकेशन डाउनलोड करना है उसके लिए सर्च में आपको सर्च करना होगा लाइवली wallpaper. ये आप सर्च करो, ये ऑलरेडी मेरे केस में इंस्टॉल है तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है लाइवली wallpaper और डायरेक्टली ओपन बटन आ रहा है। और आपके केस में यहाँ पे आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। Windows 11 है, 10 है, सबके लिए अवेलेबल है यहाँ पे फिलहाल। जैसे आप इसे इंस्टॉल करोगे और ओपन करोगे तो क्या आता है मैं दिखाता हूँ। आपके सामने कुछ इस तरह का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। मेरे पास ऑलरेडी मैंने इसे इंस्टॉल किया है, कुछ Videos भी ऐड किए हैं मेरे जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, और कुछ रेडीमेड एनिमेटेड यहाँ पे आपको wallpaper भी दिखाई दे रहे हैं। अब इनमें से कोई भी wallpaper मुझे सेट करना है मेरे डेस्कटॉप पे तो मैं इसके ऊपर सिंपली डबल क्लिक कर दूंगा। जैसे मैंने यहाँ पे डबल क्लिक किया, अब मैं इस एप्लीकेशन को मिनिमाइज करता हूँ और आपको डेस्कटॉप पे दिखाता हूँ। क्या बात है। और ये माउस के साथ इंटरेक्ट भी है, मैं माउस पॉइंटर घुमा रहा हूँ इधर उधर तो आप देख पा रहे हैं कि भाई ये ना कलर स्प्रेड हो रहा है। क्या बात है, इंटरेस्टिंग लग रहा है, राइट। ओके, इसके जगह मैं कुछ और रखना चाहता हूँ। मैं यहाँ पे जा रहा हूँ और इसके अलावा सपोज मैं ये वेव्स वाला रखना चाहता हूँ, डबल क्लिक करना है बस। उसके बाद आप देखेंगे पीछे ये आ रहा है, ये माउस के साथ इंटरेक्ट है। देखिए जैसे मैं माउस पॉइंटर मूव कर रहा हूँ वैसे ही एनिमेट हो रहा है। इंटरेस्टिंग wallpaper यहाँ पे आ रहे हैं। अच्छा, ये सब तो ठीक है, आप यहाँ से डबल क्लिक करके ये wallpaper अप्लाई कर सकते हैं, ये आपको पता है। लेकिन आपका कहना है कि सर कोई वीडियो ऐड करना है मुझे तो कैसे, तो यहाँ पे देखिए ऐड wallpaper नाम का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। मैं इस पर क्लिक करूंगा। जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है मेरे सामने चूज फाइल।
राइट। यहाँ से मैं वीडियो फाइल ले सकता हूँ और नीचे यूआरएल भी डाल सकता हूँ, यूट्यूब का वगैरह यूआरएल आप यहाँ पे डाल सकते हैं, जो कि मैंने ऑलरेडी डाल के रखा है। मैं यहाँ पे फिलहाल ओपन करता हूँ, कोई वीडियो अगर मेरे पास सेव है, जैसे मेरे पास यहाँ पे ढेर सारे Videos है आप देख सकते हैं, तो इसमें से कोई Videos मैं लेना चाहता हूँ तो मैं बस उस पर क्लिक करूँगा। जैसे suppose I take this one, Tally का वीडियो मैंने ले लिया, ओपन कर दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वीडियो, यहाँ पे पहले प्रीव्यू आएगा, इसमें आपको कुछ डिस्क्रिप्शन वगैरह वेबसाइट वगैरह देना है तो दे सकते हैं, ओके कर दो बस। ओके करने के बाद इस वीडियो को डबल क्लिक कर लेना। यहाँ पे ओके करने के बाद यहाँ पे नीचे ग्रीन में आपको दिखाई देगा प्रोसेस हो रहा है, होने दो, ओके। तो यहाँ पे वीडियो लोड हो चुका है। यहाँ पे नीचे देखिए टैली इंट्रो, एक्चुअली मैंने रिपीट रिपीट बहुत बार ऐड किया तो इसलिए एक कोई भी सेट कर लेते हैं, इस पर डबल क्लिक कर लेते हैं और जैसे मैं डबल क्लिक करूँगा पीछे आप देख सकते हैं ये वीडियो प्ले हो रहा है यहाँ पे बैकग्राउंड पे, राइट। और हाँ, आपका यहाँ पे डाउट रहेगा कि सर ये wallpaper हमारी मेमोरी सीपीयू यूटिलाइज़ कर लेगा। हाँ, ये आप तभी इस्तेमाल कीजिए जब किसी को दिखाना है, हमेशा चालू रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे नीचे ऑप्शन आपको मिलता है इसे बंद करने के लिए या पॉज करने के लिए। यहाँ पे आप नेविगेशन पैनल में जाइए, नीचे आपको आइकॉन मिल रहा है, ये देखिए लाइवली wallpaper का। इसके ऊपर आप राइट क्लिक करके इसे आप यहाँ पे पॉज भी कर सकते हैं फॉर टाइम, पॉज wallpaper तो आप पॉज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए पॉज। वैसे भी इसमें बहुत सारे और भी सेटिंग्स है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, लेकिन मैंने आपको डायरेक्टली बताया कि इसे पॉज करना है टेम्पररी बेसिस पे दिखाना है, तो आप इसे पॉज आप हटा सकते हैं। यहाँ से पॉज आप हटाएंगे फिर से वो प्ले हो जाएगा। और वैसे भी जैसे आप कोई एप्लीकेशन चालू करते हो तो ये पीछे पॉज हो जाता है, यानी कि एप्लीकेशन फुल मोड पे या फुल स्क्रीन मोड पे रहेगा तो पॉज हो जाता है। जैसे ये एप्लीकेशन फुल स्क्रीन मोड पे अभी, अब मैं इसको छोटा कर देता हूँ, पहले ये देखिए ये पीछे प्ले हो रहा है, लेकिन जैसे इसकी साइज़ में बढ़ा देता हूँ, साइज़ में बढ़ा देता हूँ, अब आप पीछे देख सकते हैं ये पॉज हो चुका है, राइट। तो ये पॉज हो जाता है। उसकी सेटिंग्स में ऐसा सेटिंग है कि भाई कोई एप्लीकेशन रन है तो वो पॉज हो जाएगा, तो मेमोरी कम यूटिलाइज हो जाएगी। अच्छा, कितना मेमोरी यूटिलाइज होता है ये भी आपका डाउट रहेगा, मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन इसकी कुछ सेटिंग्स हम जान लेते हैं। ये एप्लीकेशन के अंदर राइट साइड में आपको सेटिंग का आइकॉन मिल जाएगा, ये देखिए यहाँ पे सेटिंग आइकॉन पे क्लिक कीजिए। सेटिंग आइकॉन पे क्लिक करने के बाद जनरल, परफॉर्मेंस, wallpaper, सिस्टम, ये सेटिंग्स आप यहाँ पे कर सकते हैं। कि जैसे आपको लगता है कि भाई हमारा विंडोज स्टार्ट होने के बाद ये स्टार्ट हो जाए तो इसे ऑन रखो। अगर आपको लगता है नहीं विंडोज स्टार्ट होने के बाद wallpaper लोड नहीं होना चाहिए तो इसे ऑफ रखो, वो आपके ऊपर है। देन सिस्टम ट्रे आइकॉन, यानी सिस्टम ट्रे आइकॉन यानी ये नेविगेशन में यहाँ पे जो सिस्टम ट्रे आइकॉन है इसमें ये रखना ही नहीं रखना है, यहाँ से आप ऑन ऑफ करके डिसाइड कर सकते हैं। और बाकी सारे एक एक सेटिंग चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए play audio only when desktop is focus, अब ये ऑडियो प्ले नहीं होगा बैकग्राउंड में, अगर आप डेस्कटॉप को फोकस करोगे तभी उसका ऑडियो प्ले होगा, राइट। तो आप ऑडियो, ऑडियो भी आता है, बेसिकली मैंने ऑडियो म्यूट रखा है क्योंकि वो दोनों कंप्लीट होंगे, वहाँ का आवाज़ और मेरा आवाज़, इसलिए मैंने बंद रखा है मेरा वाला ऑडियो, लेकिन यहाँ पे ऑडियो भी आएगा, play audio only when desktop is focus.
तो डेस्कटॉप पे जब फोकस होगा तभी ऑडियो आएगा। ये एक यहाँ पे चेक अनचेक रख सकते हैं। ऑडियो कितना रखना है उसका परसेंटेज भी आप डिसाइड कर सकते हैं, वॉल्यूम कितना रखना है, कम ज़्यादा। Okay, it's up to you again. तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी है सेटिंग्स, आप एक एक करके चेक कर सकते हैं। परफॉर्मेंस टैब के अंदर परफॉर्मेंस से रिलेटेड सेटिंग है। एप्लीकेशन फुल स्क्रीन मोड पे पॉज होना चाहिए, सेटिंग है। अगर आपको लगता है कि एप्लीकेशन फुल स्क्रीन रहे तो भी पॉज नहीं होना चाहिए तो नथिंग रखो यहाँ पे। तो ये सेटिंग्स एक एक करके आप चेक कर सकते हैं। आपका लैपटॉप है, बैटरी सेवर मोड पे आपको लगता है कि ये पॉज होना चाहिए तो आप यहाँ पे रख सकते हैं कि भाई बैटरी सेवर मोड, या फिर जब बैटरी पे कनेक्टेड है लैपटॉप तो चार्जिंग नहीं लगाया तो वो पॉज होना चाहिए बैकग्राउंड wallpaper, ये भी आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे सेट होती है। wallpaper में आप माउस इंटरेक्शन वगैरह सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिया है कि माउस से इंटरेक्ट होना है, मतलब माउस पॉइंटर मूव होने के बाद वो wallpaper में चेंजेस आई या कीबोर्ड पे इंटरेक्ट करना है, वो भी सेटिंग है यहाँ पे। और सिस्टम में भी यहाँ पे टास्कबार थीम की सेटिंग्स वगैरह दी गई है। टास्कबार थीम में जैसे आपको टास्कबार पूरा दिख रहा है तो इसे ट्रांसपेरेंट बनाना है तो आप क्लियर कर लो, पूरा टास्कबार यहाँ पे गायब, ट्रांसपेरेंट, राइट। इस तरह से ट्रांसपेरेंट बना सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। So these are the settings जो आपको पता होनी चाहिए इस एप्लीकेशन के अंदर है। अब ये एप्लीकेशन अगर रनिंग है, मैं इसे मिनिमाइज कर देता हूँ, तो रैम कितना यूज़ हो रहा है वो हम देखना चाहेंगे। कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप बटन प्रेस करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो रैम है 84% परसेंटेज, मतलब बाकी भी एप्लीकेशन मेरे ओपन है वो भी यूटिलाइज कर रहा है। लेकिन ये जो wallpaper है लगभग टू एटी सेवन ये दिखाई दे रहा है। मेरा वैसे क्रोम ज़्यादा यूज़ कर रहा है क्योंकि क्रोम में बहुत कुछ ओपन रखा है मैंने। और यहाँ पे two eighty seven RAM use हो रहा है एम बी। और इस एप्लीकेशन को रन करने के लिए लगभग आपके पास दो जी बी का रैम तो एटलीस्ट होना चाहिए आपके कंप्यूटर में, याद रखिए। और आई थ्री प्रोसेसर और उससे ज़्यादा थोड़ा सा हाईएस्ट प्रोसेसर रहेगा तो अच्छा है। डुअल कोर वगैरह है तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा इसे इंस्टॉल करो। और वैसे भी इंस्टॉल करेंगे, देखने के लिए इंस्टॉल करो, बाद में अनइंस्टॉल कर दो, या फिर हमेशा चालू रखो मत इसे, क्योंकि यहाँ पे जीपीयू यूज़ होता है, थोड़ा बहुत तो सिस्टम पे इफेक्ट होता है। ये एनिमेटेड वीडियो पीछे चल रहा है इसकी वजह से। अब ये एनिमेटेड वीडियो अगर मैं क्लोज करूँगा और कोई wallpaper रखूँगा तो थोड़ा सा और कम इफेक्ट होगा, क्योंकि ये तो वीडियो है एच डी, तो यहाँ पे थोड़ा सा जीपीयू वगैरह यूज़ होता ही है, मैं पहले बता देता हूँ, right. So this the cool tips कि भाई अपने wallpaper के ऊपर हम अपना एक वीडियो कैसे प्ले रख सकते हैं। अगर आपको सपोज आप सिस्टम पे काम नहीं कर रहे, कोई वीडियो बैकग्राउंड पे आपको लगता है प्ले हो, तो उस टाइम पे ये wallpaper कूल टिप है ना दोस्तों। ये टिप कैसे लगी मुझे ज़रूर बताना। साथ ही में अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, मेरी वेबसाइट की लिंक मैंने रखी है जहाँ पे ढेर सारे कोर्सेज आपको घर बैठे बैठे आईएसओ Certificate के साथ सीखने मिलेंगे, चेकआउट जरूर कीजिए। और इसके अलावा और भी टेक्निकल टिप्स अगर आपको सीखने तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर कीजिए। अगले मंडे मिलेंगे शाम को पाँच बजे फिर से एक नई कूल टिप के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.